नमस्कार साथियों, मैं योगेश एक बार फिर से स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने YouTube platform JRFAdda Hindi medium पर। बात अपन करने वाले हैं नीट एग्जाम की, जो कि एनटीए के द्वारा अभी फिलहाल में ही कंडक्ट करवाया गया और रिजल्ट भी हमें अभी 2 दिन पहले ही देखने को मिला। अब इसको रिजल्ट बोले या धोखा बोले या स्कैम बोले, बात एक ही है। सर आप ऐसा क्यों बोल रहे हो? क्योंकि जब रिजल्ट हमारे सामने आया तो बहुत अचंभित करने वाली चीजें जो है कुछ हमें पता लगी, कुछ हमारे सामने जो है घटित हुई। एक एक करके जो है मैं आप सभी को बता देता हूं। सबसे पहले तो नीट के जो एस्पिरेंट हैं उनको ये नहीं पता था कि हमारा जो आंसर्स हमें मैच करना है, जो आंसर की हमें मैच करनी है, हमें ओल्ड एनसीईआरटी से करनी है या न्यू एनसीईआरटी से करनी है, क्योंकि पहले वाली एनसीईआरटी एक नई वाली एनसीईआरटी हमारे पास अपडेटेड सिलेबस के पास, तो उसकी जो है क्लैरिटी जो है हमें दी नहीं गई। दूसरा, हमारे पास जो एडमिट कार्ड है, एग्जाम के जो एडमिट कार्ड है सर जी वो लेट आए, ठीक है। और एग्जाम कंडक्ट होने से पहले ही एक ऐसी न्यूज वायरल हो जाती है, एक ऐसा सूचना जो है आप सभी की वायरल हो जाती है कि नीट के रिजल्ट में, मतलब बता रहा हूं एग्जाम होने से पहले ही, कि 650 से ज्यादा जो है आप सभी का कट ऑफ होने वाला है, ऐसा कुछ न्यूज भी वायरल हुआ था, ठीक है। उसके बाद आप देखेंगे जिस दिन हमारा इलेक्शन का रिजल्ट था, लोकसभा चुनाव का रिजल्ट था, देश का इतना बड़ा चुनाव, प्रधानमंत्री का चुनाव, लोकसभा इलेक्शन, और उसी दिन जो है बीच में से सर जी बता दिया गया कि आज जो है आप सभी का नीट का भी रिजल्ट डिक्लेयर हो गया। तो चुनाव वाले दिन, चुनाव के रिजल्ट वाले दिन डिक्लेयर नीट का रिजल्ट करना कि हम किस चीज को जो है छुपाना चाह रहे हैं, एक सबसे बड़ी चीज पे जो है प्रश्न लगाती है, सबसे इंपॉर्टेंट चीज पे जो है क्वेश्चन मार्क करती है। कुछ चीजें हैं, ऑथेंटिक डेटा है, मैं आप सभी को जो है बताना जरूर चाहूंगा। सबसे पहले तो क्या हुआ, आप देखेंगे राजस्थान में नीट का जब एग्जाम हुआ, जो गलत जो है पेपर्स डिस्ट्रीब्यूट कर दिए गए और एनटीए ने जो है इस पे कुछ ही संज्ञान नहीं लिया, ठीक है जी। दूसरा एक घटना और हमें देखने को मिली जहां पे राजस्थान के जो नीट के एस्पिरेंट्स हैं उन्होंने जब गलत क्वेश्चन पेपर डिस्ट्रीब्यूट हुआ तो उसके अगेंस्ट जो है प्रोटेस्ट भी किया, ठीक है। और इसके बाद भी जो है ऐसा कुछ संज्ञान एनटीए के द्वारा नहीं लिया गया। एक और अभी हमारे जब रिजल्ट आया हमें एक देखने को मिला कि 67 स्टूडेंट्स ने परफेक्ट 720 में से 720 नंबर भैया स्कोर किए हैं। और अचंभित करने वाली बात यह है, मैं बच्चों पे क्वेश्चन मार्क नहीं कर रहा हूं कि बच्चे नहीं कर सकते हैं, डेफिनेटली कर सकते हैं, है ना। बट अचंभित करने वाली बात यह है कि 6 have seat numbers from same sequence, कि जो ये बच्चे हैं, है ना, 6 बच्चों में से तो जो उनके जो रोल नंबर्स है सर जी आसपास के ही हैं, सीक्वेंस के ही हैं। तो आसपास के जो बच्चे हैं, सीक्वेंस वाले जो बच्चे हैं, एक ही लाइन में बैठे हुए जो बच्चे हैं, उनके मार्क्स जो हैं 720 में से 720 आ रहे हैं। तो ये अचंभित करने वाली यहाँ पे बात है। तो सर आप क्यों बात कर रहे हो, हम तो सर जी नेट के एस्पिरेंट्स हैं, आप नीट की क्यों बात कर रहे हो? क्योंकि सर एग्जाम कंडक्ट करवाने वाली जो बॉडी है वो एक ही है, सभी को पता है, एनटीए नेशनल टेस्टिंग एजेंसी है, एग्जाम सर जी कंडक्ट हमारा जो है करवा रही है। और 6 साल के बाद हमारा जो एग्जाम है UGC NET का ऑफलाइन होने जा रहा है। अभी तक सभी को पता था कि सर एग्जाम जो है हमारा ऑनलाइन ही होता था, 6 साल के बाद बड़ा बदलाव किया गया, एग्जाम ऑफलाइन हो रहा है। साथ में 83 सब्जेक्ट्स का विषय का जो हमारा एग्जाम है, परीक्षा है, एक ही दिन आप सभी की ली जा रही है। तो क्या ऐसा कुछ हमें भी एग्जाम में देखने को मिलेगा? ईश्वर ना करे देखने को मिले, बट यस हमें जो है थोड़ा सा we have to be ready for that, क्योंकि अभी तक जो है एनटीए के द्वारा इन सूचनाओं पे कोई संज्ञान नहीं लिया गया है, कोई प्रतिक्रिया नहीं दी गई है कि ये चीजें सही है या झूठ है। मैं तो चाहूंगा, पर्सनली मेरी रिक्वेस्ट है एनटीए से कि बच्चों को एक बार अपना एक ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी करके बताया जाए कि ये जो सारी की सारी जो बातें मार्केट में फैल रही हैं, सारी की सारी भ्रमित है, और उनको ये टेस्ट एटलीस्ट बताया जाए कि हमें जो है वापस एक तैयारी करने की जरूरत है। क्योंकि 25 लाख बच्चों की यहाँ पे बात है और आप सभी को पता है कि नीट में तो चलो 25 लाख है, और एनटीए के द्वारा जो कंडक्ट एग्जाम हम लोग का हो रहा है UGC NET का, पिछली बार भी जो है 10 लाख अप्रोक्स जो है बच्चों ने एग्जाम दिया था, और ऑफ कोर्स इस बार जो है नंबर आप सभी के यहाँ पे बढ़ने वाले हैं। तो हमें तो बस ये चाहिए कि जो भी एग्जाम कंडक्ट हमारा हो रहा है बिल्कुल बढ़िया तरीके से हो जाए, क्योंकि खामियाजा केवल और केवल विद्यार्थी को, एस्पिरेंट को भुगतना पड़ता है, ना तो मेरे को भुगतना पड़ेगा ना एनटीए के द्वारा। क्योंकि हम लोग इतने हमारे 6 महीने साल भर की जो है तैयारी हम लोग करते हैं, हम कोचिंग में कहीं ना कहीं टीचर्स को पैसा हम लोग देते हैं, हम लोग मेहनत करते हैं, हमारा समय जो है वहां पे हम लोग पूरा लगा देते हैं, और उसके बाद हमें देखने को मिलता है कि एग्जाम ही हमारा सही तरीके से कंडक्ट नहीं करवाया जा रहा है। तो इस छोटे से चैनल के माध्यम से मैं दरख्वास्त करना चाहूंगा, रिक्वेस्ट करना चाहूंगा एनटीए से कि भैया फ्यूचर में अगर ऐसा होता है तो उस पर संज्ञान लिया जाए तुरंत प्रभाव से, और ये जो चीजें हैं वो ना दोहराई जाएं। बाकी जो है एग्जाम की तैयारी आप सभी की बढ़िया होनी ही चाहिए, ये तो चलो चीजें हैं चलती रहती है। मेरा केवल एक वीडियो बनाने के पीछे था कि एक मन में एक बात आई और आप सभी को एटलीस्ट पता होना चाहिए कि जो हमारी एग्जाम कंडक्ट करवाने की भैया बॉडी है उन पे इस तरीके के एलिगेशन लगाए जा रहे हैं जो कि क्या सही है नहीं है। आप सभी भी अपनी प्रतिक्रिया कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा, और एग्जाम की तैयारी यदि आप लोग कर रहे हैं तो UGC NET paper 1 और पेपर 2 दोनों की ही तैयारी आपके अपने चैनल पे करवाई जा रही है, तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए और बने रहिए jrfadda hindi medium के साथ। धन्यवाद, thank you so much.